sati pratha पर वर्तमान समय में बात करना क्यों आवश्यक है? एक घटना हुई थी आज से सैंतीस साल पहले, रूप कंवर केस, और आधुनिक भारत का यह आखिरी sati pratha का केस माना जाता है। उसमें 45 लोग अरेस्ट हुए थे, जिसमें से 25 2004 में बरी हो गए, चार फरार हो गए, कुछ लोगों की मृत्यु हो गई और बाकी बचे आठ लोगों को 9 अक्टूबर को रिहा कर दिया गया। आधुनिक समाज में भी sati को लेकर कई लोगों के विचार ऐसे हैं कि वह उसका महिमा मंडन करते हैं, वह जस्टिफाई करने का प्रयास करते हैं। आज की वीडियो में चर्चा करेंगे रूप कंवर केस की और भारत में sati के इतिहास की, कैसे sati pratha भारतीय इतिहास का भाग बन गया और एक ऐसा कलंक भारतीय समाज के माथे पर लिख गया या बना गया जिसको धो पाना आने वाले सौ सालों में भी संभव नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं सुधांशु और आप देख रहे हैं Basics ki Pathshala। दोस्तों, पहले बात करते हैं उन्नीस सौ सत्तासी के उस केस की कि आखिर sati pratha महिमा मंडन, जो sati pratha अठारह सौ उनतीस में समाप्त कर दी गई, उसको लेकर लगभग डेढ़ सौ साल बाद भी भारतीय समाज में उसका महिमा मंडन किया गया, तो ऐसा क्यों हुआ? बात है सत्रह जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी की। रूप कंवर की शादी होती है माल सिंह शेखावत से। आठ महीना यह शादी चलती है और दो सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को माल सिंह की तबीयत खराब होती है, अस्पताल में एडमिट होते हैं और सात सितंबर को मृत्यु होती है। उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी रूप कंवर sati होने की इच्छा व्यक्त करती हैं। वह इच्छा उनकी व्यक्तिगत थी, पारिवारिक कि सामाजिक, इसको लेकर आप कुछ नहीं कह सकते, कोई भी सबूत नहीं मिलता। लेकिन जब रूप कंवर ने sati होने की इच्छा व्यक्त करी या उनसे इच्छा व्यक्त करवाई गई, उसके बाद उनको सती मां का अवतार माना गया, दुल्हन की तरह उन्हें सजाया गया और ले चलते हैं लोग गाजे बाजे के साथ उनके पति के लाश के साथ चिता की तरफ। उस समाज के हर व्यक्ति के घर से घी मंगाया जाता है, चिता में घी को डाला जाता है और रूप कंवर अपने पति की लाश को अपने गोद में रखकर चिता पर बैठ जाती हैं। आग लगाई जाती है। सीधी बात है, जीवित व्यक्ति को आग लगाएंगे तो उसको दर्द तो होगा। रूप कंवर दर्द के मारे उस चिता से गिर जाते, उनका पैर झुलस जाता है। लेकिन समाज को डर था, समाज प्रशासन के भय से इस घटना को तेजी से अंजाम देना चाहता था। ऐसे में रूप कंवर को वापस से चिता में डालकर जल्दबाजी में आग लगा दी गई और sati का यह आखिरी केस देखा जाता है। बत्तीस लोग गिरफ्तार किए गए, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में सीकर कोर्ट ने सबूत के अभाव में उन्हें छोड़ दिया। इधर राजस्थान सरकार के ऊपर दबाव बना तो राजस्थान सरकार ने इसे धार्मिक अनुष्ठान मानते हुए किसी भी तरह का इंटरफेयर करने से मना कर दिया।
अब समाज में तो इसको लेकर विद्रोह होगा। ऐसे में राजपूत समाज 16 सितंबर को चुनरी महोत्सव आयोजित करता है, रूप कंवर को सती मानकर उनकी, उनका मंदिर बनवाता है और तब समाज में इस चुनरी महोत्सव मतलब सती महिमा मंडन के विरुद्ध समाज में आक्रोश उत्पन्न होता है। प्रशासन पर दबाव बनता है, सरकार दबाव में आती है, लेकिन फिर भी एक लाख लोग सती महिमा मंडन के इस उत्सव में आते हैं। कई विधायक भी इसमें शामिल होते हैं। प्रशासन मूक दर्शक बनकर देखता रहता है। दौरान राजस्थान हाईकोर्ट ने भी इस घटना पर सरकार को फटकार लगाई और इस पर रोक लगाई। दौर में राज्य में कांग्रेस की सरकार चल रही थी और केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार थी। ऐसे में राजीव गांधी तक इस घटना की बात पहुंचती है और वह राज्य सरकार को फटकार लगाते हैं। उसी बीच में सती प्रथा निषेध अध्यादेश आता है एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को, जिसे जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में लागू किया गया और उस समय जो मुख्यमंत्री थे हरिदेव जोशी, उनसे इस्तीफा भी लिया जाता है। कई लोग मानते हैं कि राजीव गांधी पर्सनली इस घटना को मॉनिटर करते हुए इस, इस पूरे इवेंट को ना संभाल पाने की वजह से हरिदेव जोशी से इस्तीफा लेते हैं। एक साल बाद वापस से सती महिमा मंडन को लेकर एक महोत्सव आयोजित होता है और sati pratha को लेकर समाज में एक सकारात्मक माहौल बनाने का प्रयास किया जाता है। तब 45 लोगों को प्रशासन अरेस्ट करता है, जिसमें से आपको मैंने ही बताया कि 25 लोग 2004 में रिहा हुए, 4 लोग फरार हुए, कुछ लोग मरे और बाकी 8 को अभी रिहा कर दिया गया सबूतों के अभाव में। 2009 में भी एक केस हुआ था, शरबती बाई केस सीकर। वह महिला 60 वर्ष की थी, वह भी चाह रही थी सती होना, लेकिन प्रशासन और सरकार ने उन्हें स, उन्हें सती होने से रोक लिया। काश रूप कंवर के साथ भी प्रशासन और सरकार ऐसे ही रही होती और समाज वहां पर सती को महिमा मंडित ना कर रहा होता। आज भी सती को लेकर समाज में कई ऐसे लोग हैं जो उसको जस्टिफाई करने का प्रयास करते हैं, लेकिन भारतीय इतिहास का वह एक ऐसा कलंक है जिसे धो पाना आसान नहीं है। दोस्तों, आप समझते हैं कि समाज में sati pratha आई कैसे। चलना पड़ेगा प्रागैतिहासिक काल में, आज से दस हजार साल पहले। उस दौर में जब किसी व्यक्ति की मृत्यु होती थी तो उसकी पसंदीदा वस्तु उसकी लाश के साथ दफना दी जाती थी। धीमे-धीमे निर्जीवता की जगह सजीवता ने ली और वस्तु की जगह पर उनके जानवरों को दफनाया जाना शुरू किया गया। इंडस वैली सिविलाइजेशन में कई जगहों पर घोड़े, कुत्ते के एविडेंस आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद यह सोचा गया कि भाई मृत्यु के बाद और भी सामान की आवश्यकता होगी, तो अब जानवर के साथ नौकरों को दफनाया जाना शुरू कर दिया गया।
तो अब देख रहे हैं सजीवता धीमे धीमे आ रही है। फिर विवाह उस दौर पे समाज का प्रमुख भाग बन चुका था। ऐसे में पत्नी को यह ज़िम्मेदारी दी गई कि वह अपने पति की सेवा मृत्यु के बाद भी करे। ऐसे में कई जगहों पर महिलाओं को भी दफनाया जाना शुरू कर दिया गया। अब समाज में सती का उद्भव शायद यहीं से हो सकता है, कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन हाँ, अगर आप एक समाज को बढ़ते देखेंगे तो यह एक जेन्युइन रीजन यहां पर लगता है। तो इस तरीके से माना जाता है कि sati pratha समाज में आनी शुरू हुई। लेकिन अगर हम भारतीय इतिहास को देखें, क्योंकि भारत में यह घटनाक्रम काफी ज्यादा तरीके या बहुत बड़े लेवल पे होता था, तो चलिए इस पे देखते हैं। अगर हम आर्यों से बात करें तो आर्यों की सभ्यता में sati pratha का उल्लेख नहीं मिलता। आप चाहे अवेस्ता पढ़ें चाहे ऋग्वेद पढ़ें, कहीं पर भी sati pratha या उसके जैसी घटना का उल्लेख नहीं मिलता। यहां तक कि उस दौर में महिलाओं को समान अधिकार भी प्राप्त थे। लेकिन समय समय पर चीजें बदलती हैं, यह सभ्यता आगे बढ़ी। उस दौर पे मेगस्थनीज, कौटिल्य, ब्राह्मण साहित्य और भी कई सारे साहित्य जहां पर भी sati pratha का उल्लेख नहीं है। अथर्ववेद में एक जगह मिलता है कि उस दौर पे अगर कोई महिला अपने पति की मृत्यु पर सती होने के विषय में कहती है तो समाज उसको, जब वह महिला चिता पर लेटती है तो समाज उससे रिक्वेस्ट करता है कि आप इससे उठें, यह आपकी सही जगह नहीं है और आइए अपने जीवन को आगे बढ़ाइए। तो यह साफ दर्शा रहा है कि समाज में सती का इंट्रोडक्शन हो तो रहा है, लेकिन समाज इसे गलत मान रहा है और महिला को दोबारा से शादी करने की अनुमति प्रदान की जा रही है। तो समाज में अभी भी sati pratha का कोई खास उल्लेख नहीं है। आप मेगस्थनीज, कौटिल्य साहित्य ये सब पढ़ेंगे, इसमें भी sati pratha का उल्लेख कहीं नहीं मिलता है। फिर अगर हम चलें रामायण और महाभारत में, तो रामायण में भी sati pratha का कोई उल्लेख नहीं है, क्योंकि राजा दशरथ की मृत्यु के बाद उनकी पत्नियां सती नहीं होती हैं और रावण की मृत्यु के बाद उनकी पत्नियां सती नहीं होती हैं। तो रामायण में उल्लेख नहीं, महाभारत में उल्लेख है क्या? तो महाभारत में पांडु की पत्नी माद्री, उसके सती होने का उल्लेख मिलता है, लेकिन वहीं पर कुंती सती नहीं होती है। अभिमन्यु और घटोत्कच की पत्नियां सती नहीं होती हैं। कौरव जिनकी मृत्यु होती है उनकी पत्नियां सती नहीं होती हैं। यहां तक कि जो यादव सेना की मृत्यु हुई महाभारत के दौरान, उनकी पत्नियां भी अर्जुन के साथ हस्तिनापुर लौट जाती हैं। तो sati pratha को लेकर महाभारत में भी कोई खास उल्लेख नहीं मिलता है। तो फिर sati pratha शुरू कहां से हुई? अगर ऐतिहासिक वर्णन को देखेंगे तो sati pratha की शुरुआत मानी जा सकती है फोर्थ सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी एडी के बीच में कहीं।
तो ऐसे में जो पहला मेजर उल्लेख मिलता है इसको समझ लेते हैं। देखिए, गुप्त काल के दौरान, जिसे भारत की, भारत के इतिहास का स्वर्णिम काल कहा जाता है, गुप्त काल में sati pratha धीमे धीमे शुरू हो रही थी। उस दौरान महिलाओं की स्थिति भी समाज में काफी गिरती जा रही थी। 510 ईस्वी में भानुगुप्त के मित्र गोपराज हुणों से युद्ध करते हुए मारे जाते हैं, तो उनकी पत्नी सती होती, जिसका उल्लेख एरण अभिलेख में किया गया है। बाणभट्ट का हर्ष चरित्र देखा जाए तो इसमें भी राजश्री को हर्ष ने सती होने से बचाया था। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि अब sati pratha समाज का भाग बनती जा रही है। लेकिन बाणभट्ट ने अपने लेखनी में इसे कहा है कि यह एक ऐसी घटना है जिससे पति और पत्नी को स्वर्ग नहीं मिलता। अगर पत्नी सती होती है तो वह नरकगामी होती है। तो मतलब समाज में अभी लेकर इसको लेकर उहापोह की स्थिति बनी हुई है। अगर आप गुप्त काल के लिटरेचर को पढ़ेंगे तो वहां पर कालिदास, वात्स्यायन, भास, शूद्रक, इनकी लेखनी में sati pratha का उल्लेख मिलता है। स्ट्रेबो ने भी तक्षशिला और पंजाब में sati pratha का उल्लेख किया है। तो इसका मतलब समाज में अब धीमे धीमे sati pratha आनी शुरू हो गई थी। राजपूत समाज में यह प्रमुखता से शामिल हो चुकी थी। ब्राह्मणों में इसको वर्जित बताया गया था, लेकिन 10वीं शताब्दी आते आते ब्राह्मण समाज में भी sati pratha अब आ चुकी थी। उत्तर भारत और दक्षिण भारत को देखा जाए तो उत्तर भारत में sati pratha ज्यादा प्रिवेलेंट थी as compare with the south India. दक्षिण भारत में इसको लेकर कोई खास एविडेंस हमको नहीं मिलता। कल्हण की रंगिणी में भी sati pratha का उल्लेख किया गया है। यहां तक कि उसमें यह लिखा है कि राजा की जो रखैले या वैश्याएं होती थी उस उनमें भी sati pratha आ चुकी थी, वह भी राजा की मृत्यु के बाद सती हो जाया करती थी। कथा सरित सागर में भी sati pratha का उल्लेख किया गया है। तो अब समाज में sati pratha को महिमा मंडन किया जाना शुरू हो चुका था। फिर आगे चल के जब मुगल काल आया तो हुमायूं और अकबर, इन दोनों ने sati pratha को अपने साम्राज्य में निषिद्ध करवाया और कहा कि अगर sati pratha होते देखी गई तो उसके खिलाफ कड़ा एक्शन लिया जाएगा। मराठा साम्राज्य में भी sati pratha को लेकर नियम लागू किए गए कि सती नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी समाज जो है वह सती को महिमा मंडित करता रहा। फिर आते हैं सीधे 19वीं शताब्दी में, जब राजा राममोहन राय की भाभी को सती किया गया, तब उनका हृदय कचोट गया और वह sati pratha के खिलाफ आंदोलन शुरू कर दिए, जिसमें उनको मदद मिली विलियम बेंटिक की। विलियम बेंटिक ने देखा कि ब्रिटिश शासन के ऊपर यह आरोप लग रहा है कि वह भारत की ऐसी कलंक वाली प्रथा को समाप्त नहीं कर पा रहा है। तब राजा राममोहन राय।
और लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने साथ मिलकर अठारह सौ उनतीस में sati pratha को खत्म करने का नियम लागू किया। यह अलग बात है कि समाज ने इसको अच्छे तरीके से नहीं लिया और फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में sati pratha को खत्म करना एक कारण माना गया। लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इसलिए भी शामिल हुए क्योंकि sati pratha को खत्म किया गया था। मैकॉले ने इस प्रथा को और डाइल्यूट कर दिया, इस नियम को जिसमें कहा गया कि हम आजीवन कारावास देंगे, उस चीज को थोड़ा सा यहाँ पे डाइल्यूट किया। इच्छा का यहाँ पर एक क्लॉज ऐड कर दिया, इससे धीमे धीमे यह लॉ कम होने लगा। 1930 और 1935 के दौर पे भी sati के कुछ एविडेंसेस हमको मिलते हैं और आजादी के बाद 1947 से लेकर आज तक के इतिहास को देखा जाए तो भारत में लगभग 40 ऐसी घटनाएं देखी गई हैं जहां पर महिलाएं सती हुई हैं और आखिरी केस रूप कंवर का केस था जो कि 4 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था। तो दोस्तों, भारतीय समाज का एक ऐसा कलंक जिसको धोना आवश्यक था। अंग्रेजों ने कुछ किया हो चाहे ना किया हो, लेकिन sati pratha को भारतीय समाज से खत्म कर कर भारत के लिए एक अच्छा ही काम किया है। और राजा राम मोहन राय ने जो योगदान दिया sati pratha को खत्म करने के लिए, उसमें हर भारतीय को राजा राम मोहन राय को धन्यवाद देना चाहिए। और sati pratha का महिमा मंडन करते, जस्टिफाई करते अगर कोई भी व्यक्ति मिले तो उसके खिलाफ आवाज उठाइए। दोस्तों, वीडियो समाप्त करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में, चर्चा करेंगे किसी और मुद्दे की। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।